हलो वेलकम बैक टू माय यूटूब चैनल आज हम जानने वाले रेडमी एटे के माइक स्पीकर और एयरपेस के बारे में कैसे क्या कनेक्शन रहते हैं चलिए आज का हमारा टॉपिक स्टार्ट करते हैं यदि आपने अभी तक के हमारा यूटूब चैनल सब्क्राइब नहीं किया होगा तो जल से जल कीजिए और साथी साथ बेल आइकाउन जरूर दबाईए और यदि अगर आपको कोई फोन भेजना होगा रिपेरिंग के लिए तो नीचे दिये वे नंबर पे आप फोन कीजिए और हम इस जल से जल संपर कीजिए तो हम आपको बताएंगे के पार्सल कैसे और कहां लगाना है चलिए आज का डॉपिक हमारे स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम आजा थे एयरपीस में एयरपीस जो बोलो तो जो कान में आ लगे वे और तीन-चार कैपिसेटर लगे वे तो यहां इसके तुरू फिर यह होते वे इसके तुरू होते वे यह सप्लाए जो है यह गया है हमारा सीधा सीधा गया है पावर आईसी में यह देख लीजिए यह पावर आईसी में गया हमारा सप्लाए ठीक है तो अभी नेक बाइन्स वाले देख लिए ये दो-दो पॉइंट है इसके तो आपको ये कौईल से होते वे ये ये रिंगर आइसी में गया है रिंगर आइसी तो अब हमाँ आ जाते हैट फोन का सर्क्रिट तुंसे बहुत हैS कि अब होते वे सीदा जा रहा है है घडफन जैक में एडेफन स्चेक पीस यह हमारा चार्जिंग का काम करता है प्लस ये headphone के नीचे flag जाता है उसमें supply जाता है तो बस आज का topic यही था अगर अभी दख के आपने हमारा YouTube चैनल सब्क्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल जल फे जल सब्क्राइब कीजिए और साथे साथ बेल आइकोन ज़रूर दबाईए अगर आपको कोई phone बेजना होँआ तो नीचे दीए वे नमबर पर comments कीचिए ठीक है अब मिलते हैं next video में ओके बाई बाई